जय हिंद दोस्तों, स्वागत आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों इस वीडियो में हम करने वाले हैं animal husbandry के लेटेस्ट एग्जाम्स में पूछे गए क्वेश्चंस, और ये सारे क्वेश्चंस 2019 से लेके 2021 तक के एग्जाम्स के हैं। दोस्तों ये वीडियो आपके आने वाले HSSC के सभी एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। टोटल हम 200 क्वेश्चन इस वीडियो के अंदर डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, निम्न में से भेड़ की किस नस्ल को राजस्थान की मेरिनो भी कहा जाता है? तो ये कहा जाता है चोकला। आपसे क्वेश्चन इस टाइप से पुट हो सकता है, चोकला निम्नलिखित में से किस पशु की नस्ल है? तो ये है भेड़ की। नेक्स्ट, भारत में पाई जाने वाली ऊंट की कुब्बड़ युक्त अरेबियन प्रजाति को सामान्यतः कहा जाता है, तो इनको कहा जाता है ड्रोमेडरी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, एक वयस्क पूर्ण मुंह वाले ऊंट में दांतों की कुल संख्या होती है, तो ये होती है 34। नेक्स्ट, किस कुक्कुट रोग को न्यू कैसल डिजीज के नाम से भी जाना जाता है? तो ये है रानीखेत। HSSC में काफी बार रिपीट होता है क्वेश्चन। नेक्स्ट, मेमने में पूंछ हटाने को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है डोकिंग। मेमने में पूंछ हटाने को कहा जाता है डोकिंग। नेक्स्ट, हसिंगा के आकार का सींग निम्नलिखित में से किस भैंस की नस्ल की विशेषता है? तो ये है सुरती नस्ल की। नेक्स्ट, तांबे के रंग का शरीर भैंस की किस नस्ल की विशेषता है? तो ये है भदावरी का। नेक्स्ट, गाय की होलिस्टीन फ्रीजियन नस्ल की उत्पत्ति स्थल बताना है आपको, तो ये है होलैंड। दोस्तों साथ ही मैं आपको बता दूं, अगर आप HARYANA POLICE कांस्टेबल के कमांडो के मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं जो आपके लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, आ, मेल एसआई के एग्जाम में डायरेक्ट 47 क्वेश्चन देखने को मिले थे। ठीक है, तो अगर आपने AJAY DHEWANA HP application को डाउनलोड नहीं किया है तो लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 9, हीफर खालिस्तान को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है पहले परस, पहले प्रसव से पहले युवा मादा मवेशी को कहा जाता है हीफर। नेक्स्ट, कैप्रा हिरकस वैज्ञानिक नाम है ये आपका, अभी पूछा भी गया था, तो ये है बकरी का। नेक्स्ट, गर्बर टेस्ट का उपयोग किया जाता है, तो इसका उपयोग किया जाता है दूध में वसा प्रतिशत ज्ञात करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 12, विश्व में सबसे लोकप्रिय ऊनी भेड़ की नस्ल है, तो ये है रेम्बोलियट। नेक्स्ट, निम्न में से किसका प्रयोग पशुओं में विरेचक के रूप में किया जाता है? तो ये किया जाता है मैग्नीशियम सल्फेट का। नेक्स्ट, निम्नांकित में से कौन सी भेड़ की प्रजाति भारतीय मेरिनो के नाम से जानी जाती है? तो ये है चोकला। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 15, निम्न में से कौन सी बीमारी वुडन टंग लक्षण प्रदर्शित करती है? तो ये है एक्टिनोबेसिलोसिस। नेक्स्ट, मैड काउ नामक रोग किससे होता है? तो ये होता है प्रियोन से। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 17, पशु के शरीर पर असाधारण गुहा जिसमें मवाद भरी हो कहलाती है, तो इसे कहा जाता है एब्सिस। नेक्स्ट, पैराकिटोसिस नामक रोग सुअर में किस खनिज तत्व की कमी से होता है? तो ये होता है जिंक की कमी से। नेक्स्ट, बकरी में गर्भकाल कितना होता है? तो बकरी का गर्भकाल होता है 155 दिन। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 20, भेड़ में समाग, समागम यानी एक्ट ऑफ मेटिंग की क्रिया कहलाती है, तो ये कह-, कहलाती है टपिंग। नेक्स्ट आता है सुअर का मांस कहलाता है, तो सुअर के मांस को कहा जाता है पोर्क। नेक्स्ट, मुर्गी का सामान्य तापमान क्या होता है? तो इसका सामान्य तापमान होता है 107 डिग्री फ़ारेनहाइट। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 23, साहिवाल निम्नलिखित में से किस पशु की नस्ल है? तो ये है गाय की। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 24, निकट संबंधी पशुओं के बीच होने वाले प्रजनन को कहते हैं, तो ये कहते हैं इंटरब्रीडिंग, अंतः प्रजनन। नेक्स्ट, गाय में गुणसूत्र संख्या होती है, तो ये होती है 60। नेक्स्ट, बकरी में ब्याने की प्रक्रिया को कहा जाता है, तो ये कहा जाता है किडिंग। नेक्स्ट, किस पशु में मध्य चक्र से पहले रक्त स्राव होता है? तो ये होता है कुतिया के अंदर। नेक्स्ट, गाय में किस प्रकार का अपरा पाया जाता है? तो ये पाया जाता है कोटिलिडनरी। नेक्स्ट, वीर्य में उपस्थित शर्करा का नाम है, तो ये है फ्रक्टोज। नेक्स्ट, भेड़ में मध्य चक्र की अवधि कितने दिन की होती है? तो ये होती है लगभग 16 दिन की। ठीक है। नेक्स्ट, दुग्ध क्षरण के लिए कौन सा हार्मोन जिम्मेदार होता है? तो ये होता है oxytocin. Very very important question. Next, बीमारी में पशुओं को दी जाने वाली औषधि की मात्रा का अध्ययन किया जाता है, उसे कहा जाता है, तो उसे कहा जाता है पोसोलॉजी। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 33, जाइगोमेटिक लार ग्रंथि किसमें पाई जाती है? तो ये पाई जाती है कुत्ते के अंदर। नेक्स्ट, घोड़े में कितनी जोड़ी पसलियां पाई जाती हैं? तो ये होती हैं 18 जोड़ी। नेक्स्ट, रुमंथी पशुओं में अमाशय का कौन सा भाग मधुमक्खी के छत्ते जैसा आकार का होता है? तो ये होता है रेटिकुलम। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 36, मुर्गी में सत्य अमा-, अ, अमाशय होता है, तो ये होता है प्रोवेंट्रिकुलस, प्रोवेंट्रिकुलस। नेक्स्ट, मुर्गियों में आवाज उत्पन्न करने वाला अंग का नाम क्या है? तो ये है सिरिंक्स। नेक्स्ट, बकरी में यौवन आरंभ की अनुमानित आयु होती है, तो ये होती है 4 से 12 माह। नेक्स्ट, वह रोग जो नर और मादा दोनों पशुओं में पाया जाता है, तो ये होता है ब्रूसेलोसिस।
नेक्स्ट, जिंजीवाइटिस है तो ये है मसूड़ों में सोजन। जिंजीवाइटिस को कहते हैं मसूड़ों में सोजन को। नेक्स्ट, कार्बोहाइड्रेट व वाष्पीकृत वसीय अम्ल के चयापचय में गड़बड़ी से पैदा होने वाला रोग है तो यह है कीटोसिस। नेक्स्ट, लंगड़ा बुखार रोग का कारक है तो यह होता है क्लोस्ट्रीडियम चेवुवाई। नेक्स्ट, बछड़ों में निष्कलिकायन हेतु उप-, उपयुक्त आयु है तो यह है चार से दस दिन। नेक्स्ट, ट्रोकोर कैन्युला उपकरण का उपयोग प्राय गोवंश में उपचार हेतु किया जाता है तो किया जाता है आफरा के उपचार के लिए। नेक्स्ट, दाने में सामान्यतः क्रूड फाइबर होता है तो ये होता है अठारह परसेंट से कम। नेक्स्ट, हे बनाने में सूखे हरे चारे में नमी की मात्रा अधिक नहीं होनी चाहिए तो पंद्रह प्रतिशत से अधिक नहीं होनी चाहिए हे बनाने के लिए सूखे चारे में नमी की मात्रा। नेक्स्ट, भैंस के प्रति सौ किलोग्राम शरीर भार पर दिया जाने वाला योग्य शुष्क आहार की मात्रा है तो ये है तीन किलोग्राम। नेक्स्ट, डीप लीटर पद्धति में कितनी मुर्गियां एक साथ रख सकते हैं तो ये रख सकते हैं ढाई सौ मुर्गियां। नेक्स्ट, पाँच से सात दिन के चूज़ों में कौन सा टीकाकरण किया जाता है तो यह है रानीखेत डिजीज का टीकाकरण किया जाता है पाँच से सात दिन के चूज़ों में। नेक्स्ट, गाय के गलघोटू का टीकाकरण कब किया जाता है तो ये किया जाता है मई से जून तक। नेक्स्ट, फेरोइंग है तो फेरोइंग, फेरोइंग कहा जाता है सुईर, सूरी में ब्याने की प्रक्रिया को। नेक्स्ट, ऊंट को प्रतिदिन कितने लीटर पानी की आवश्यकता होती है तो ये होती है बीस से चालीस लीटर। नेक्स्ट, सेज भाई बहनों में प्रजनन निम्न में से क्या कहलाता है तो ये होता है क्लोज प्रजनन। सेज भाई बहनों में प्रजनन को कहा जाता है क्लोज प्रजनन। नेक्स्ट, कौन सी प्रजनन पद्धति, पद्धति से नई नस्ल पैदा की जाती है तो ये की जाती है क्रॉस ब्रीडिंग से। नेक्स्ट, टी आकार का गर्भाशय किस मादा में पाया जाता है तो ये पाया जाता है घोड़ी के अंदर। नेक्स्ट, वह मादा जो कभी गर्भा, गर्भान्वित नहीं होती कहलाती है तो उसको कहा जाता है यूनिपैरा। नेक्स्ट, गायों में बेंगेस डिजीज को कहते हैं तो ये कहा जाता है ब्रूसलोसिस। नेक्स्ट, मध चक्र की सबसे लंबी अवस्था है तो ये है डाईस्ट्रस, डाईस्ट्रस। नेक्स्ट, कृत्रिम गर्भाशयन के लिए एक मिनिस्ट्रा में कितनी सीमेन की मात्रा होती है तो ये होती है जीरो पॉइंट पच्चीस मिलीलीटर। नेक्स्ट, भदावरी भैंस के दूध में कितना प्रतिशत वसा होती है तो ये होती है तेरह प्रतिशत। नेक्स्ट, निर्धन की गाय किसे कहा जाता है तो ये कहा जाता है बकरी को। नेक्स्ट, दूध में पानी की मिलावट को किस यंत्र से ज्ञात करते हैं तो ये करते हैं लैक्टोमीटर से। नेक्स्ट, मनोरंजन के लिए पाली जाने वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? तो ये है असील। मनोरंजन के लिए पाली जाने वाली मुर्गी की नस्ल है असील। नेक्स्ट, गाय की विदेशी नस्ल कौन सी है? तो ऑप्शन में जो दिया गया था वो था जर्सी, वैसे तो और भी हैं, ठीक है। नेक्स्ट, बकरी का औसतन गर्भकाल कितने समय का होता है? तो ये होता है डेढ़ सौ दिन का। नेक्स्ट, कई कई जगह पे आपको 155 मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट है, जर्सी नस्ल की गाय का मूल स्थान कौन सा है? तो ये है इंग्लिश चैनल का जर्सी द्वीप। नेक्स्ट, भारतीय गाय का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ये है बोस इंडिकस। नेक्स्ट, भैंस की किस नस्ल के सींग हसिया के आकार के होते हैं? तो होते हैं मेहसाना के। नेक्स्ट, भेड़ की गर्भ अवधि कितने दिन की होती है? तो ये होती है 145 से एक सौ बावन दिन। नेक्स्ट, भैंस का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो इसका वैज्ञानिक नाम होता है बुबेलस बुबेलिस। नेक्स्ट, साहिवाल गाय को अन्य किस नाम से जाना जाता है? तो ये जाना जाता है मोंटेगोमरी के नाम से। नेक्स्ट, करन स्विस तथा करन फ्राइज किस प्रकार की नस्ल है? तो ये है संकर गाय। नेक्स्ट, भैंस के दूध में गाय के दूध की मिलावट को किस विधि से ज्ञात करते हैं? तो ये करते हैं हसा परीक्षण से। नेक्स्ट, किस बकरी के बाल को मोहेयर कहते हैं? तो ये कहते हैं अंगोरा बकरी के बालों को मोहेयर कहते हैं। नेक्स्ट, किस नस्ल की गायें अधिक दूध देती हैं और इनके बछड़े भी कृषि कार्यों एवं बोझा ढोने में अच्छा काम करते हैं? तो ये है दुकाजी नस्ल। नेक्स्ट, हरियाणा थारपा थारपारकर कांकरेज किस नस्ल की गायें हैं? तो ये है दुकाजी नस्लें। नेक्स्ट, भारवाही नस्लों नस्ल की गायें कौन कौन सी हैं? तो ये है नागौरी, मेवाती, खैरीगढ़ और मालवी। नेक्स्ट, गाय की गंगातीरी नस्ल उत्तर प्रदेश के किन जिलों में पाई जाती है? तो ये पाई जाती है गाजीपुर, बलिया और वाराणसी के अंदर। नेक्स्ट, सिंह रोधन की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? तो यह है कास्टिक पोटाश की छड़ द्वारा सिंह रोधन। नेक्स्ट, किन विधियों द्वारा अफारा रोग में पशुओं के पेट से गैस निकालते हैं? तो यह है ट्रोकर एवं कैक्यू कैकेन्यूला। नेक्स्ट, श्वेत क्रांति किससे संबंधित है? तो यह है दूध से। नेक्स्ट, श्वेत क्रांति के पिता कौन है? तो ये है डॉक्टर वर्गीस कुरियन। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 83, गल कंबल गाय के कौन से हिस्से का भाग है? तो ये है गर्दन का। नेक्स्ट, यदि जानवर के सींग में चार छल्ले हों तो उसकी उम्र क्या होगी? तो उसकी उम्र होगी छह वर्ष। नेक्स्ट, अगर बछड़े के मुंह में दो अस्थायी दांत हों तो उसकी उम्र क्या होगी? तो उसकी उम्र होगी एक सप्ताह। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर 86 पर।
जुगाली करने वाले जानवर के सामने के दांत कौन से जबड़े में नहीं होते? तो ये होते हैं ऊपरी जबड़े में नहीं होते। नेक्स्ट, दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? तो ये है पूर्ण हस्त तथा मुट्ठी। Very very important. नेक्स्ट, पशुओं की धड़कन किस यंत्र से ज्ञात करते हैं? तो पशुओं की धड़कन ज्ञात की जाती है स्टेथोस्कोप से। नेक्स्ट, जुगाली करने वाले जानवर के आमाशय में कितने भाग होते हैं? तो ये हैं चार। नेक्स्ट, डेयरी डेयरी पशुओं का उत्पादन जीवन कितना कितना होता है? तो ये होता है बारह वर्ष। नेक्स्ट, बधियाकरण में पशुओं की कौन सी नस दवाई या काटी जाती है? तो ये है स्पर्मेटिक कॉर्ड। ठीक है, बधियाकरण में पशुओं की जो स्पर्मेटिक कॉर्ड है वो या तो दबाई जाती है या काटी जाती है। नेक्स्ट, नसबंदी में कौन सी नस काटी जाती है? तो ये है शुक्राणु नलिका। नेक्स्ट, भैंस की गर्भावधि कितने दिन की होती है? तो ये होती है 310 दिन की। नेक्स्ट, सांड उस नर पशु को कहते हैं जिसमें प्रजनन करने की शक्ति होती है, तो बैल किसे कहते हैं? तो बैल कहा जाता है बधिया किए हुए नर को। ठीक है, नेक्स्ट, किस सांड को टीजर कहते हैं? तो टीजर देख लेते हैं किसको कहते हैं। वह सांड, यह सांड ऋतुमयी मादाओं की जांच के लिए उपयुक्त होता है, परंतु यह मादाओं को गर्भित नहीं कर सकता है। ठीक है, नेक्स्ट, बधिया करने की वैज्ञानिक विधियां कौन सी हैं? तो यह है वर्डिजो कैस्ट्रेटर विधि तथा चीरा लगाकर रासायनिक पदार्थों द्वारा। नेक्स्ट, छोटे थनों द्वारा, छोटे थनों वाले पशुओं में दूध दोहने की सर्वोत्तम विधि कौन सी है? तो यह है चुटकी विधि। नेक्स्ट, गाय की शुद्ध भारतीय नस्ल कौन सी है? तो यह है गिर। गिर गाय का जन्म स्थान कहाँ पर है? तो इसका जन्म स्थान है कठियावाड़, गुजरात के अंदर। नेक्स्ट, किस विदेशी गाय के दूध में सर्वाधिक वसा पाई जाती है? तो पाई जाती है जर्सी। नेक्स्ट, बरसीम के हरे चारे में शुष्क पदार्थ कितने प्रतिशत होता है? तो यह है ट्वेंटी फाइव परसेंट। नेक्स्ट, भूसे में कितने प्रतिशत शुष्क पदार्थ होता है? नाइन्टी परसेंट। भूसे में नाइन्टी परसेंट शुष्क पदार्थ होता है। नेक्स्ट, गाय की कौन सी विदेशी नस्ल सर्वोत्तम दूध देती है? तो यह है होलिस्टीन फ्रिजियन। ठीक है, इकसठ सौ पचास लीटर पर ब्यांत। नेक्स्ट, किस बकरी को दूध की रानी कहा जाता है? यह है सानेन बकरी। नेक्स्ट, पश्मीना किस बकरी से प्राप्त होता है? तो ये होता है कश्मीरी बकरी से। नेक्स्ट, गाय के अयन को धोने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो यह है पोटाशियम परमैंगनेट। नेक्स्ट, पशुपालन में पशुओं की पशुओं की बांधने की अच्छी विधि कौन सी है? तो यह है पूंछ से पूंछ वाली विधि। नेक्स्ट, पशुशाला को धोने के लिए किस रसायन का प्रयोग करते हैं? तो ये करते हैं फिनाइल का।
नेक्स्ट, दूध किस प्रकार का आहार है? तो ये है पूर्ण आहार। नेक्स्ट, पशु का तापक्रम किससे मापा जाता है? तो इनका जो तापक्रम है वो नापा जाता है वेटनरी थर्मामीटर से। नेक्स्ट, मांस के लिए पाले जाने वाली उपयुक्त बकरी की नस्ल कौन सी है? तो यह है ब्लैक बंगाल। नेक्स्ट, किस बकरी में दाढ़ी पाई जाती है? तो ये पाई जाती है बीटल बकरी के अंदर। नेक्स्ट, भेड़ में ऊँट का, भेड़ में ऊन काटने की क्रिया को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं सियरिंग। नेक्स्ट चलते हैं क्वेश्चन नंबर एक सौ चौदह, पशु का तापक्रम शरीर के किस भाग से नापा जाता है? तो ये नापा जाता है गुद्दा से। नेक्स्ट, गाय भैंस में नाड़ी दर किस नाड़ी से ज्ञात करते हैं? तो करते हैं कोकिजियल धमनी से। नेक्स्ट आता है, पशुओं की नस्ल को किस विधि द्वारा सुधारा जाता है? तो ये सुधारा जाता है कृत्रिम गर्भाधान से। नेक्स्ट, लोही किसकी नस्ल है? लोही नस्ल है भेड़ की। नेक्स्ट, अंडे में सर्वाधिक क्या होता है? तो ये होता है प्रोटीन, अंडे में सर्वाधिक प्रोटीन होता है। नेक्स्ट, सबसे अधिक अंडे देने वाली मुर्गी की नस्ल कौन सी है? तो यह है व्हाइट लेगहॉर्न। नेक्स्ट, मुर्गियों की सबसे घातक बीमारी कौन सी है? तो काफी बार आता है क्वेश्चन, रानी खेत, घुमा फिरा के पूछते हैं इसको कई बार। कड़क मुर्गी किसे कहते हैं? तो कड़क मुर्गी उसे कहते हैं जो अंडा नहीं देती है, ठीक है, अंडा न देने वाली मुर्गी को कड़क मुर्गी कहते हैं। नेक्स्ट, मुर्गों के अंडकोशों को निकाल देना क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है खस्सीकरण। नेक्स्ट, इंट्रावेनस इंजेक्शन कहाँ लगाया जाता है? तो ये लगाया जाता है नस में। नेक्स्ट, गोवंश में खुरपका तथा मुंहपका बीमारी होने का क्या लक्षण है? तो यह है विषाणु। नेक्स्ट, थनैला रोग का कारण क्या है? तो थनैला रोग का कारण है परजीवी। नेक्स्ट, मादा के बच्चे देने, बच्चा देने के तुरंत बाद ही मादा के स्तर से नवजात बच्चे के लिए निकलने वाला शरण क्या कहलाता है? तो ये कहलाता है खीस, खाई भी होगी आपने। नेक्स्ट, मुर्गी में अंडा बनने में कितना समय लगता है? तो ये लगता है चौबीस घंटे। नेक्स्ट, मुर्गे, मुर्गे के मांस को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं चिकन। नेक्स्ट, सुअर के मांस को क्या कहते हैं? पोर्क, सुअर के मांस को कहते हैं पोर्क। नेक्स्ट, खीस में विटामिन ए किस रूप में होता है? तो ये होता है कैरोटीन के रूप में। नेक्स्ट, खच्चर किसका क्रॉस है? तो यह गधा और घोड़ी का, घोड़ी का। नेक्स्ट, भारत में डेयरी पशुओं की संख्या विश्व के पशुओं का कितना भाग है? तो यह है एक बटे पाँच भाग। नेक्स्ट, बछड़े की नाल काटने के बाद क्या लगाते हैं? तो ये लगाते हैं tincture iodine. Next, national dairy अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो यह है करनाल, हरियाणा के अंदर। नेक्स्ट, भारतीय चिकित्सा अनुसंधान संस्थान कहाँ पर है? तो यह है इज्जत नगर, बरेली के अंदर। नेक्स्ट, गाय के दूध की लैक्टोमीटर रीडिंग कितनी होती है? तो ये होती है अट्ठाईस से तीस। नेक्स्ट आता है आपका, गाय के प्रति तीन लीटर दूध पर कितने किलो दाना देना चाहिए? तो ये देना चाहिए एक किलोग्राम। नेक्स्ट, मेले प्रदर्शनी से खरीदे गए पशुओं को पहले पंद्रह दिन अलग रखकर देखरेख करना क्या कहलाता है? तो ये होता है संगरोध। नेक्स्ट, दूध दोहते समय पशु के डर जाने पर किस हार्मोन के कारण पशु दूध चढ़ा देते हैं? तो यह है एपीनेफ्रिन के कारण। नेक्स्ट, कष्टपद प्रसव को क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं डिस्टोकिया। कष्टपद प्रसव को क्या कहते हैं? डिस्टोकिया। नेक्स्ट, जीवधारियों की वह कला क्या कहलाती है जिसके द्वारा वे अपने जैसे ही जीवधारी उत्पन्न करते हैं? तो इसको कहते हैं जनन। नेक्स्ट आता है, मोटे चारे में रेशे की मात्रा कितनी होती है? तो ये होती है अठारह से बाईस परसेंट। नेक्स्ट, सुअर की युवा मादा को क्या कहते हैं? तो सुअर की युवा मादा को कहते हैं गिल्ट। नेक्स्ट, अंडों से चूजे निकालने वाले स्थान को क्या कहते हैं? तो ये कहते हैं हैचरी। नेक्स्ट, नीली रवि किसकी नस्ल है? तो ये है भैंस की। नेक्स्ट, अनास प्लेंटीरिंकोस को सामान्यतः क्या कहते हैं? तो एक साइंटिफिक नेम है बतख का। नेक्स्ट, फाउल कोलरा द्वारा होता है, तो ये होता है पास्चेरा मल्टोसिडा। नेक्स्ट, छोटा खरगोश जिसने बाजार योग्य भार प्राप्त कर लिया हो क्या कहलाता है? तो इसको कहा जाता है फ्रायर। नेक्स्ट, पैंथीरा लियो क्या है? तो यह है शेर। नेक्स्ट, मस्का डोमेस्टिका किस वर्ग से संबंधित है? तो यह इंसेक्टा से। नेक्स्ट, बिल्लियां किस परिवार से संबंधित हैं? तो यह फेलिडी से। नेक्स्ट, मेरिनो भेड़ का मूल निवास क्या है? तो यह है स्पेन। नेक्स्ट, गाय की सर्वश्रेष्ठ दोहरे उद्देश्य वाली नस्ल है? तो यह है हरियाणवी। नेक्स्ट, निम्न में से एक का उपयोग बिना जुगाली करने वाला पशु नहीं कर सकता, लेकिन जुगाली करने वाले पशु कर लेता है, वह है, तो यह है यूरिया। नेक्स्ट, भैंस की कौन सी नस्ल के दूध में सर्वाधिक वसा होती है? तो तेरह परसेंट होती है भदावरी भैंस के दूध में। नेक्स्ट, भैंस में गुणसूत्रों की संख्या कितनी होती है? तो ये होती है पचास। गायों के अंदर साठ, भैंसों के अंदर पचास। नेक्स्ट, डोली क्लोन भेड़ का विकास किस वैज्ञानिक ने किया था? तो ये किया था इयान विलमुट ने। नेक्स्ट, गलघोटू रोग का कारण है? तो यह है जीवाणु। नेक्स्ट, केंद्रीय भेड़ एवं ऊन अनुसंधान संस्थान कहाँ पर स्थित है? तो यह है राजस्थान के अंदर। नेक्स्ट, सिंगल टोंड दूध में वसा प्रतिशत होता है? तो ये होता है तीन प्रतिशत। नेक्स्ट, मुर्रा किसकी नस्ल है? सभी को पता है भैंस की, मुर्रा भैंस की नस्ल है। नेक्स्ट, पशुओं की कोशिका में कौन सा कार्बोहाइड्रेट उपस्थित होता है? तो ये होता है ग्लाइकोजन। नेक्स्ट, भैंस, गाय व बकरी में मध चक्कर कितना, कितने दिन का होता है? तो ये होता है इक्कीस दिन का। नेक्स्ट, भारत से अधिक निर्यात की जाने वाली गाय की नस्ल कौन सी है? तो सबसे ज़्यादा निर्यात की जाती है कांकरेज। नेक्स्ट आता है, नर बकरी के बधियाकरण के लिए सबसे अच्छी उम्र है? तो ये है दो से चार सप्ताह। नेक्स्ट, मुर्गे में मारेक रोग किसके कारण होता है? तो ये होता है विषाणु के कारण। नेक्स्ट, भैंस के दूध में कितने प्रतिशत पानी होता है? तो ये होता है तिरासी प्रतिशत। ठीक है। नेक्स्ट, थारपारकर गाय के दूध में वसा की मात्रा है, तो यह है 4.60 प्रतिशत। नेक्स्ट, पशु कल्याण बोर्ड की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो ये की गई थी उन्नीस सौ बासठ के अंदर। नेक्स्ट, भेड़ कितने वर्षों तक प्रजनन करने में सक्षम रहती है? तो ये दस वर्षों तक। नेक्स्ट, पंचकल्याणी नाम से प्रसिद्ध भैंस की कौन सी नस्ल है? तो यह है नीली रवि। नेक्स्ट, दूध में सर्वाधिक वसा प्रतिशत पाया जाता है, तो ये पाया जाता है हाथी के दूध में। नेक्स्ट, हाथी नहीं, हाथी लगा लो, कुछ भी लगा लो। अधिकतम प्रोटीन प्रतिशत में किस पशु का दूध होता है? भेड़। ठीक है, प्रोटीन प्रतिशत पूछा जाए तो ये आपका भेड़ के अंदर, ठीक है, और वसा पूछी जाए तो वो होती है हथिनी के दूध के अंदर। नेक्स्ट, टोडा किसकी नस्ल है? तो ये है भैंस की। नेक्स्ट, पश्मीना शॉल किस ऊन से प्राप्त होता है? तो ये कैपरा हिरकस बकरी आपको पता ही था, पहले भी आ चुका है क्वेश्चन। नेक्स्ट, भेड़ की सबसे लंबी नस्ल है, तो यह है नेल्लोर। गाय के सींग का पहला छल्ला किस उम्र में दिखाई देता है? तो ये होता है तीन वर्ष में। नेक्स्ट, मांस उत्पादन के लिए पाली जाने वाले पक्षियों को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है broiler. Next, M B R T methylene blue reduction test किसकी दक्षता जानने के लिए किया जाता है? तो ये जाना, इससे जाना जाता है पाश्चीकृत दूध की दक्षता। नेक्स्ट, पशुओं में आयु निर्धारण करने की सर्वोत्तम विधि है, तो यह है दंत सूत्र, डेंटल फार्मूला। नेक्स्ट, बकरी की दुग्ध उत्पादक एवं द्विउद्देशीय नस्ल है, तो यह है जमुना परी। नेक्स्ट, निम्न में से कौन सी गाय की नस्ल सबसे अधिक मात्रा में दूध का उत्पादन करने के लिए जानी जाती है? तो ये ऑप्शन में साहिवाल था, ठीक है, भारतीय नस्ल है ये। नेक्स्ट, गाय की सबसे भारी नस्ल कौन सी है? तो यह कांकरेज। नेक्स्ट, स्तनधारियों में दूध के पाचन में कौन सा एंजाइम मदद करता है? तो यह रेनिन। नेक्स्ट, मवेशियों में रिंडरपेस्ट रोग किसके कारण होता है? तो होता है विषाणु वायरस के कारण। नेक्स्ट, भेड़ की बोनपाला नस्ल भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में पाई जाती है? तो ये आपकी पाई जाती है सिक्किम के अंदर। नेक्स्ट, एक वयस्क नर बकरी को क्या कहा जाता है? तो ये कहा जाता है बक। नेक्स्ट, भदावरी भैंस का उत्पत्ति स्थान है, तो यह है उत्तर प्रदेश। नेक्स्ट, एक दुधारू गाय को उसके शरीर रक्षा के लिए निम्नलिखित में से कितना दाना आहार दिया जाता है? तो यह है दो से दो पॉइंट पाँच किलोग्राम। नेक्स्ट, एक संकर बछिया के प्रथम ब्यात की आयु होती है, तो ये होती है छत्तीस से चालीस माह। नेक्स्ट, अपरीक्षित युवा सांड छांटने का एक सर्वोत्तम आधार है, तो यह है नस्ल। नेक्स्ट, सुरती भैंस का भैंस नस्ल का मूल निवास है, तो यह है गुजरात। नेक्स्ट, भैंस का दूध निम्नलिखित खनिजों का समृद्ध में समृद्ध होता है, तो ये होता है कैल्शियम और फास्फोरस। भैंस के दूध के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है? कैल्शियम और फास्फोरस। नेक्स्ट, बीटल बकरी पाई जाती है, तो ये पाई जाती है पंजाब के अंदर। नेक्स्ट, शरीर के वजन का सबसे हल्का बकरा या बकरी बोलो टोगनबर्ग, टोगनबर्ग। नेक्स्ट, नर सूअरों का बधिया किस विधि द्वारा किया जाता है? तो यह चाकू यानी कि नाइफ मेथड। नेक्स्ट, पशुओं में दगनाला रोग किसकी कमी के कारण होता है? तो ये होता है सेलेनियम की कमी के कारण। नेक्स्ट, दूध स्राव की शुरुआत के रूप में जाना जाता है, क्वेश्चन आया भी था, लैक्टोजेनेसिस, लैक्टोजेनेसिस। नेक्स्ट, सुजाता किस पशु की प्रजाति है? तो ये है गाय की, सुजाता गाय की प्रजाति है। नेक्स्ट, हल्लीकर नस्ल की गाय का मूल स्थान कहाँ माना जाता है? तो ये है मैसूर। तो दोस्तों ये थे हमारे लेटेस्ट एग्जाम में पूछे गए 200 क्वेश्चंस, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेंगे आपके आने वाले HSSC के सभी एग्जाम्स के लिए। और दोस्तों साथ ही में अगर आप मॉक टेस्ट लगाना चाहते हैं तो आप AJAY DHEWANA HP application को डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक आपको दिया गया है डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, अपना ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।